हालो आप सावी रीस और आप सब्सक्राइब करें इसमाइल के साथ बाइल के साथ और ले लाइक में देख सकते हो और ले रात बहुज़ पूरी रात बहुज़ के रखी थी कि यहां पर मैंने प्याज और टमाटर को चौप का लिया है हरी मिड़ चो यह देखिए यहां पर मेरे दूद गरम हो रखका है तो दूद गरम होनी के लिए रख दिया मैंने तो पहले में दूद गरम कर देतूं और इसको मैं फ्राइक करूंगी मॉंख दाल को तो बने अब तो गर्मी मतलब बहुत ज्यादा होने लगी है तो कि अब तो टैमी गर्मी का है तो चलिए मैं पहले डाल देती हूं तो यह देखिए में फोड़ा सा और डाल देती हूं इसके बाद इसको गर्म होने के बाद हिंगेरा डाल देना है बहुत अच्छा लगता है और मून दाल का तो सबको पता हिए कि हमारे लिए कितने फायदे बंद होती है तो आप लोग बना सकते हो और इसके बाद जो प्याज और यह मैंने लहसन कट करके रखाता है इसको पूलनों चाहिए कि हमारा यह भुण जाये जले नहीं और एक दोम बड़ी सा कलर आजाए तो यह देखी गए चोजिश के बाद कर देना इसमें टामाटर एड्ट तो दीखिए टामाटर को पी ज्यादा नहीं भुलना है थोड़ा सा बस ऐसा ही अच्छा सा वो कलर आ जाए तो यह दिखिए मैंने भूल लिया है और इसके बाद जो मूंग डाले ना इसको एड्ट कर देना है इसमें तो यह दिखिए मैं इसको मूंग डाल को डाल रहे हूँ जितनी भी है मैं सारी ढाल दूगी और आपको मैंने दिखाई दिया था कि ढाल दी और आपको बनाईए खाईए तो यह दिखी गाया है और इसके बाद इसको अच्छे से चला देना अच्छे से कर देना है इसके बाद में मसाले एड करेंगे हम आप वाल भी सकते हैं वाट वाली में इसलिए नहीं क्योंकि यह पूरी रात तो वैसे ही पाने में भूह रही क्योंकि ज्यादा फिर पुली से हो जाती तो वह मुझे अच्छी नहीं लगती और तो इसलिए मैंने इसको नहीं अब करें तो आप चाहू तो आप बोइल भी कर सकते हैं तो यह देखिए इसमें मसाला हल्दी प्रलाम बिट्ची हल्दी और नमक और जीरा पावडर ना हुआ और वुकाली मिर्च आड करूंगी तर्णिया पावडर तो यह जो हम डेरी उजम में डालते हैं वो आड कर दे में बहुत अच्छा सा टेस्ट आता बहुत बढ़िया तो यह दिखेंगे मैं अच्छा सा चला दे रहे हूं इसको तो यह देखिए नमक मुझसे पहल गया है वह जाता कभी कभी दिमाग काम नहीं करता है बस पूछो मत आजकल इतनी टेस्ट चल रहे हैं बहुत ज्यादा कव टेम पूरा होगा पता नहीं तो यह देखिए थोड़ी से में इसमें काली मिर्स एड़ कर दी है तो यह देखिए थोड़ी सा कसूरी में थी और फिर से थोड़ी देड़ के लिए धखें ना जैसे कि मैं बहुत देख देना जैसे कि मैंने वोइल नहीं किया अगर वोइल खाते तो बज्याते हैं यह फोड़ी देखें पर यह बाद देख देना और अच्छी लग रही पत्ति यह बहुत अच्छी होती है तो आप बना सकते हैं और इसके बाद समंदर्य पत्ति एड़ कर देना है तो इसमंदर्य पत्ति एड़ करती है तो इसलिए आज दिखाती हूं परतन में निकाल के तो इसलिए गाइस वी कुछ इस तरीके से है और ये बनके रेड़ी हो गई है तो चलिए गाइस मिलूंगी नेश्ट वीडियो मस्चे से विलोग के साथ तब तक के लिए बाई बाई वीडियो पसंदावे तो लाइक कर देना बाई बाई टेक क्यार